आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार सीख्षक बाहली से जुरे एक बरी खबर आप सब भी अभियार्जी को बता दे कि December Seated Pass अभियार्जी के द्वारा मानने पटना हाई कोर्ट में एक और केस फाइल किया गया है यह एक बहुत बरी खबर है 308S पेटिशनरों के द्वारा पटना हाई कोर्ट में केस फाइल किया गया है केस 8 September 2020 को फाइल किया गया है रेजिस्टिसन डेट है 10 September 2020 और सबसे बरी बात कि इस केस में जो वकेल रखा गया है वो वाई भी गिर्यू को रखा गया है अब लगबग 308S पेटिशनरों के द्वारा ये केस फाइल किया गया है यहाँ पर देख सकते हैं केस नवर CWJC 7721-2020 परभाग कुमारी पेटिशनर है यहाँ पर आप देख सकते हैं आप सभी अभियारतियों को बता दे कि इस केस का दसा और दिसा दोनों ही जल्दी ताय होने वाला है साथ ही आप सभी अभियारतियों को यह भी जानकारी दे दे कि अगर December CET पास अभियारतियों को आप दिन करने का मौका मिल जाता है तो इस अधार पर कहा जा सकते हैं कि अब जो है जुलाई 2020 वाला जो सीटेट वाला एक्जाम है ये भी जल्द ही हो जाएगा तो कहिन कि अगर दिसम्बर सीटेट पास अभियारतियों को पटना है कुर्ट से अगर जीत मिल जाती है तो ये कहना गैलत नहीं होगा कि जुलाई 2020 वाले अभियारति भी पटना है कुर्ट में केस फाइल करेंगे हाला कि अब देखना ही है कि जीता या हारता ये तो बात की बात है फिलाल आप सभी अभियारतियों के लिए एक बरी अपडेट ये है कि दिसम्बर सीटेट अभियारतियों के द्वारा एक और केस फाइल किया जा चुका है जिसमें वाइविगिरी को रखा गिया है यह बिहार सिक्षक वाली का दसा और दिसा दोनों ही ताई करेगा इस मामले पर अगली सुनबाई आपको याद होगा दिसम्बर सीटेट को लेकर के 21 सेप्टेमबर को होने जा रही है और B8 भर्सिस DL8 का जो मैटर है इस केस पर अगली सुनबाई 28 सेप्टेमबर को होने जा रही है तो ये था एक बरी अपडेट वहीं आप सभी अभ्यारती को बता दी कि लगातार जो है अभी नियोजा निकाईों के द्वारा उपबंदीक मेधा सुची का परकासन जारी है होने बारी है समभबता सिक्षा विभाग 20 या 28 तक जो है समभबता अपबंदीक मेरिट सुची का परकासन आपती और पुना परकासन का जो प्रोसेस है वो इस माह तक हीज कर लिए जा सकता है फिलाल आपसे भी अभियार्थियों को जोइनिंग देनी के बात नहीं कही गई है सिक्षा विभाग के द्वारा क्योंकि दो दो केस है और इन दोनों केसों को जब तक फैसला नहीं आ जाएगा क्योंकि सबसे पहरी बात यहां पर आपको बिता दे कि December CT 12 में जो है अभियार्थियों को जोइनिंग लेटर ही नहीं देना है इसलिए यह जब तक मामला पटना है क्रोट में रहेगा December CT 12 अभियार्थियों को कभी भी जोइनिंग लेटर नहीं मिलेगा लेकिन इससे पहले जो भी परी किरिया है वो पूर्ण कर लिया जाएगा फिलाल आप देखना यह है कि जो कोड का माइटर है वो अगर किलियर होता है चुनाब से पहले तो ठीक है अगर चुनाब के बाद होता है तो इसका परिनाम भी जो है काफी लंबा और पने चीदा जो है आपको देखने को मिल सकता है फिलाली सब डेट में बस इतना है थैंक यू